Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के संबंध में पूरी जानकारी देने वाले हैं, जो कि आगामी महिला सुपरवाइजर भर्ती परीक्षा 2023 एवं महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत संचालित होने वाले विभिन्न भर्ती परीक्षाओं के दृष्टिकोण से अत्यंत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। तो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना से संबंधित पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। तो चलिए आज का यह इंपॉर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम भारत शासन द्वारा संचालित होने वाले मिशन शक्ति की बात करें तो भारत शासन महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने एकीकृत महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम अंतर्गत महिलाओं की सुरक्षा एवं बचाव हेतु पूर्व से संचालित योजनाओं में संशोधन करते हुए नवीन घटक शामिल करते हुए सभी महिला कल्याण से संबंधित कार्यक्रमों को संकलित करते हुए एक अप्रैल 2022 से एक अम्ब्रेला योजना मिशन शक्ति का आरंभ किया गया है। मिशन शक्ति की दो उप योजनाएँ संबल एवं सामर्थ्य है। संबल उप योजना में महिलाओं की सुरक्षा एवं संरक्षण हेतु सखी वन स्टॉप सेंटर, महिला हेल्पलाइन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तथा सामर्थ्य उपयोजना में महिलाओं के सशक्तिकरण हेतु प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, हब महिलाओं का सशक्तिकरण, शक्ति सदन एवं सखी निवास शामिल है। ओके, तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि सभी कार्यक्रमों को संकलित करते हुए एक अप्रैल 2022 से एक अम्ब्रेला योजना जिसका नाम मिशन शक्ति है का आरंभ भारत शासन के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा किया गया है। ओके, अब मिशन शक्ति के सामर्थ्य उपयोजना के अंतर्गत प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के बारे में बात करें तो महिलाओं को आज भी अल्पपोषण प्रतिकूल रूप में प्रभावित करता है। देश में हर तीसरी महिला अल्पपोषित है तथा हर दूसरी महिला रक्ताल्पता से पीड़ित है, यानी कि रक्त की कमी से पीड़ित है। अल्पपोषित माता अधिकांशतः कम वजन वाले शिशुओं को ही जन्म देती है। जब कुपोषण गर्भाशय में ही शुरू हो जाता है तो यह पूरे जीवन चक्र में चलता रहता है और ज़्यादातर अपरिवर्तनशील होता है या अपरिवर्तनीय होता है। आर्थिक और सामाजिक तंगी के कारण कई महिलाएं गर्भावस्था के आखिरी दिनों तक अपने परिवार की जीविका अर्जित करना जारी रखती हैं। इसके अलावा अपने बच्चे को जन्म देने के बाद वक्त से पहले काम करना शुरू कर देती हैं, जबकि उनका शरीर इसके लिए तैयार नहीं होता है। इस प्रकार से वे एक तरफ अपने शरीर को पूरी तरह स्वस्थ होने से रोकती हैं और पहले छः माह में अपने नौनिहालों को अनन्य स्तनपान कराने की अपने सामर्थ्य में भी बाधा पहुंचाती है।
उपरोक्त परिदृश्य को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अनुसरण में देश के सभी जिलों में दिनांक 1 जनवरी 2017 से यह योजना लागू की गई है तथा प्रथम जीवित संतान हेतु योजना का लाभ देय है। योजना अंतर्गत लक्षित लाभार्थियों की बात करें तो ऐसी गर्भवती महिलाओं एवं स्तनपान कराने वाली माताओं को छोड़कर जो केंद्र सरकार या राज्य सरकारों या सार्वजनिक उपक्रमों के साथ नियमित रोजगार में है या जो वर्तमान में लागू किसी कानून के अंतर्गत समान लाभ प्राप्त कर रही है, सभी गर्भवती महिलाएँ एवं स्तनपान कराने वाली माताएँ पात्रता रखती हैं। वहीं योजना अंतर्गत लाभ के संबंध में बात करें तो योजना अंतर्गत महिलाओं को प्रथम जीवित संतान के लिए तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये राशि का भुगतान किए जाने का प्रावधान है। भारत सरकार द्वारा जारी मिशन शक्ति की मार्गदर्शिका अनुसार इस वित्तीय वर्ष 2022-23 से योजना अंतर्गत महिलाओं को प्रथम संतान के जन्म पर दो किस्तों में राशि पाँच हज़ार रुपये एवं द्वितीय संतान बालिका के जन्म पर एक मुश्त राशि छः हज़ार रुपये देय होगी, जिसे लागू किया जा रहा है। वहीं प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत उपलब्धियों के बारे में बात करें तो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत योजना प्रारंभ से दिसंबर 2022 तक की स्थिति में कुल दो लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ तेईस हितग्राहियों का आवेदन ऑनलाइन दर्ज किया जा चुका है तथा परीक्षण उपरांत कुल संतानवे हज़ार चार सौ ग्यारह हितग्राहियों को कुल तिरालीस करोड़ पंद्रह लाख पाँच हज़ार रुपये का भुगतान भी किया जा चुका है। वहीं योजना प्रारंभ से अब तक कुल सात लाख पचपन हज़ार छः सौ पैंतालीस हितग्राहियों को लाभान्वित करते हुए कुल राशि दो सौ अट्ठासी दशमलव दो छः करोड़ रुपए का भुगतान भी किया गया है। परीक्षा के दृष्टिकोण से उपलब्धि से संबंधित ये आंकड़े आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं, जिन्हें परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, अतः इन पर विशेष ध्यान दें। और यदि आवश्यक हो तो इस योजना से संबंधित जो भी डाटा है, जो भी आंकड़े हैं, उसको आप एक नोटबुक में भी लिख लें, जिससे कि एग्ज़ाम प्रिपरेशन में आपको आसानी हो सके। ओके, ये तो थी मिशन शक्ति के अंतर्गत प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना से संबंधित विस्तृत जानकारी। आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आएगा। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।